नमस्कार, आप सभी का स्वागत है Study with JR YouTube channel में। आज की इस वीडियो में हम Class-6 की किताब है एसएसटी की, माध्यमिक शिक्षा बोर्ड की किताब है और सामाजिक विज्ञान की, इसके हम चैप्टर्स पढ़ रहे थे। पिछले वीडियो में हमने chapter-5 पढ़ा था, अध्याय 5। आज हम इस अध्याय 5 के अभ्यास प्रश्न करेंगे और अब तक 5 अध्याय टोटल इस चैनल पर पढ़ाए जा चुके हैं RBSE Class-6 के। आपने वीडियोस नहीं देखे हैं तो नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा, वहां से आप देख लीजिएगा, आपके एग्जाम में काफ़ी हेल्पफुल होंगे। चलिए आज हम पढ़ लेते हैं, इसके अभ्यास प्रश्न करेंगे। इससे पहले हम शब्दावली देख लेते हैं एक बार। ग्लोब का क्या अर्थ होता है? पृथ्वी का प्रतिरूप, मॉडल क्या होता है? ग्लोब होता है। विषयक Manchitra, किसी विशेष तथ्य की जानकारी का Manchitra क्या कहलाता है? विषयक Manchitra कहलाता है। दिक्सूचक यंत्र, दिशा बताने वाला यंत्र, उसे क्या बोलते हैं? दिक्सूचक यंत्र। रूढ़ चिन्ह क्या है? परंपरागत मान्यता वाले चिन्ह, ये क्या कहलाते हैं? रूढ़ चिन्ह। इसके अलावा कैडेस्ट्रल, कैडेस्ट्रल क्या है? भू संपत्ति। चलिए अब अभ्यास प्रश्न देख लेते हैं। पहला प्रश्न है, सही विकल्प को चुनिए। पहला है, दिशा सूचक यंत्र की सुई हमेशा दर्शाती है। जैसा कि आपने पढ़ा होगा अध्याय 5 में कि जो दिशा सूचक यंत्र है इसकी सुई हमेशा कौन सी दिशा बताती है? दक्षिण दिशा और उत्तर दिशा, ये दो दिशाएं बताती हैं। कौन सी सुई? दिशा सूचक यंत्र की सुई। इसके अलावा दूसरा देखिए, वास्को डी गामा ने किस देश तक आने के लिए समुद्री मार्ग की खोज की? तो वास्को डी गामा ने भारत देश तक आने के लिए समुद्री मार्ग की खोज की थी। कहाँ तक आने के लिए? भारत तक। इसका राइट आंसर हो जाएगा भारत। अब देखिए नेक्स्ट, रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए। आपको रिक्त स्थान दिए गए हैं, यहाँ पर आपको फिल करना है। पहला है क ग्लोब, किसका प्रतिरूप है? हमने चैप्टर में पढ़ा था, किसका प्रतिरूप है? पृथ्वी का। ग्लोब किसका प्रतिरूप है? पृथ्वी का प्रतिरूप है। दूसरा देखिए, वास्को डी गामा ने भारत के रिक्तिस्तान राज्य के कालीकट सन चौदह सौ अट्ठानवे में पहुंचे थे। राज्य के कालीकट सन चौदह सौ अट्ठानवे में पहुंचे थे। तो वास्को डी गामा भारत के कौन से राज्य के? केरल राज्य के। यहाँ पर आप लिखेंगे केरल, ठीक है, ये वाले रिक्त स्थान में आप लिख देंगे केरल। तो वास्को डी गामा जो है भारत के केरल राज्य के कालीकट सन चौदह सौ अट्ठानवे में पहुंचे थे। अब देखिए ग है, यूरोप में सोलहवीं सदी में, सोलहवीं सदी में कौन सी मशीन का आविष्कार हुआ था? तो इसमें आप लिखेंगे प्रिंटिंग मशीन का। कौन सी मशीन का? प्रिंटिंग मशीन का।
नेक्स्ट है भू संपत्ति मानचित्र साधारणतः किसके पास होते हैं? अभी हमने पढ़ा था पटवारी के पास, पिछले वीडियो में पढ़ा था ना हमने, किसके पास होते हैं? पटवारी के पास। भू संपत्ति मानचित्र साधारणतः पटवारी के पास होते हैं। फिर देखिए थर्ड, ग्लोब और मानचित्र में क्या अंतर है? आपको बताना है कि ग्लोब और मानचित्र में क्या अंतर है। ग्लोब जो होते हैं, ग्लोब पृथ्वी का प्रतिरूप है, यानी कि पृथ्वी का मॉडल है कौन? ग्लोब। और मानचित्र क्या होते हैं? मानचित्र जो है, मानचित्र में दूरी, दिशा, आकार, आकृति को किस पे दर्शाया जाता है? समतल सतह पर। मतलब ग्लोब तो उस तरीके से गोल होता है और पृथ्वी का प्रतिरूप मॉडल होता है, जबकि जो मानचित्र होते हैं वो कैसे होते हैं? समतल होते हैं। मानचित्र जो होते हैं वो समतल सतह पर प्रदर्शित किया जाता है। किसमें? मानचित्र में दूरी को, दिशा को, आकार और आकृति को समतल सतह पर प्रदर्शित किया जाता है इस तरीके से। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फोर, मानचित्र कितने प्रकार के होते हैं, उनमें से किसी दो के बारे में बताइए। तो आपको इसमें बताना है कि मानचित्र कितने प्रकार के होते हैं और उनमें से आपको दो के बारे में बताना है। तो देखिए ये है आपके मानचित्र के प्रकार, हमने पढ़ा था पिछले वीडियो में। मानचित्र के कई प्रकार हो सकते हैं जिसमें कुछ प्रकार हैं। तो मानचित्र के कई प्रकार हैं, आपको दो बताना है, कोई से भी दो बता लीजिए आप। तो इसमें मैंने भौतिक मानचित्र और राजनीतिक मानचित्र के बारे में बता रही हूँ। पहला है भौतिक मानचित्र। भौतिक मानचित्र क्या है? पृथ्वी की प्राकृतिक आकृतियाँ जैसे पर्वत, पठार, मैदान, नदी, महासागर आदि को दर्शाने वाले मानचित्र क्या कहलाएंगे? भौतिक मानचित्र, जो पृथ्वी या किसी भूभाग के भौतिक स्वरूप की जानकारी देते हैं। किसकी जानकारी देते हैं? पृथ्वी या किसी भूभाग के भौतिक स्वरूप की। वो तो हो गए भौतिक मानचित्र। दूसरा है राजनीतिक मानचित्र। तो राजनीतिक मानचित्र में देखिए देश, राज्य, नगर, शहर तथा गांव और विश्व के विभिन्न देशों एवं राज्यों की सीमाओं को दर्शाने वाले मानचित्रों को राजनीतिक मानचित्र कहते हैं। क्या कौन सा मानचित्र कहा जाता है? राजनीतिक मानचित्र। अब देखिए क्वेश्चन नंबर फिफ्थ है, रेखाचित्र, खाका, मानचित्र में क्या अंतर है, उनके उपयोग क्या हैं, लिखिए। तो इसमें आपको बताना है रेखाचित्र, खाका और मानचित्र में क्या अंतर है। तो देखिए इसका आंसर रेखाचित्र। जब आप किसी मित्र को पहली बार अपने घर बुलाते हैं तो उसे अपना घर समझाने के लिए रेखाओं के माध्यम से कच्चा चित्र खींचते हैं, जिसमें कुछ स्थानों को दर्शाते हैं और मुख्य स्थानों को दर्शाते हैं, उसे क्या कहते हैं? रेखा चित्र। तो कच्चा चित्र जो हम बनाते हैं उसे क्या कहते हैं? रेखा चित्र कहते हैं। और ये रेखा चित्र में पैमाने के आधार पर नहीं बनाया जाता है रेखा चित्र, अतः रेखा चित्र में दूरियां और दिशाएं सही रूप में दर्शाई नहीं जाती हैं। जबकि मानचित्र में क्या होता है? दूरियां और दिशाएं सही दर्शाई जाती हैं, सही प्रदर्शित की जाती हैं। तो ये तो हो गया रेखा चित्र और मानचित्र में अंतर। अब देखिए खाका किसे कहते हैं। खाका देखिए किसी छोटे क्षेत्र का बड़े पैमाने पर खींचा गया रेखा चित्र क्या कहलाता है? खाका कहलाता है ना। खाके में उस क्षेत्र की अधिक जानकारी दर्शाई जाती है। तो ये इन तीनों में अंतर हो गया। कच्चा चित्र वो क्या होगा? रेखा चित्र, जिसमें हम मुख्य स्थान को दर्शा रहे हैं। और मानचित्र में क्या होता है? दूरियां, दिशांत, दिशाएं सही प्रदर्शित की जाती हैं, मतलब सही पैमाने पर, है ना। और खाके में छोटे क्षेत्र का बड़े पैमाने पर खींचा गया रेखा चित्र क्या कहलाता है? खाका कहलाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सिक्स, ग्लोब की तुलना में मानचित्रों का उपयोग अधिक क्यों किया जाता है? समझाइए कि ग्लोब की तुलना में मानचित्रों का उपयोग अधिक क्यों किया जाता है। तो इसका आंसर देखिए, ग्लोब जो है, ग्लोब को एक स्थान से दूसरे स्थान पर ले जाने में परेशानी होती है। ग्लोब जो होता है पृथ्वी का प्रतिरूप मॉडल होता है, इसको एक स्थान से दूसरे स्थान पर ले जाने में परेशानी होती है। इसके अतिरिक्त ग्लोब पर छोटे क्षेत्रों जैसे शहर या गांव को दर्शाना कठिन है। इस तरह की समस्याओं से छुटकारा पाने के लिए मानचित्र एक अच्छा माध्यम है और मानचित्र पृथ्वी का या उसके एक भाग का द्विआयामी चित्रण है, तो इसीलिए मानचित्र का प्रयोग किया जाता है। इसके अलावा देखिए मानचित्र के कई लाभ भी होते हैं। ग्लोब की अपेक्षा इन्हें बनाना आसान होता है, मानचित्र को इजीली बनाया जा सकता है, एक स्थान से दूसरे स्थान पर ले जाना आसान होता है मानचित्र को। इसके अलावा छोटे स्थान, गांव, शहर को भी दर्शाया जा सकता है मानचित्र पर आसानी से। इसके अलावा जो एटलस विभिन्न प्रकार के मानचित्र हैं, इनका एक संकलन होता है जो हमें विस्तार से जानकारी प्रदान करते हैं। इस कारण दैनिक जीवन में मानचित्रों का उपयोग ग्लोब की अपेक्षा अधिक होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सेवन, पैमाना किसे कहते हैं? एक उदाहरण देकर समझाइए। तो इसका आंसर देखिए, पैमाना मानचित्र पर दो स्थानों के मध्य की दूरी तथा उन्हीं दो स्थानों के मध्य धरातल पर वास्तविक दूरी के अनुपात को क्या कहा जाता है? पैमाना या मापनी कहा जाता है। किसे कहा जाता है पैमाना? मानचित्र पर दो स्थानों के मध्य की दूरी, जैसे कि पहला स्थान है, ये दूसरा स्थान है, इनके जो मध्य की दूरी है, मध्य की दूरी तथा उन्हीं दो स्थानों के मध्य धरातल पर वास्तविक दूरी के अनुपात को क्या कहा जाता है? पैमाना कहा जाता है। जैसे यदि धरातल पर दो स्थानों के मध्य की दूरी कितनी है? दस किलोमीटर है। जैसे ये स्थान हो गया, एक ये दूसरा स्थान हो गया, और इनके मध्य की दूरी है दस किलोमीटर, टेन किलोमीटर्स, और मानचित्र पर इसे एक सेंटीमीटर से दर्शाया गया है। और मानचित्र पर क्या बताया गया है? इन दोनों की दूरी कितनी है? वन सेंटीमीटर। तो इस मानचित्र का पैमाना क्या होगा? One centimetre is equal to ten kilometre.
नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर एट, मानचित्रों की प्रमुख विशेषता बताइए। आपको मानचित्रों की प्रमुख विशेषताएं बतानी है। तो देखिए मानचित्रों की विशेषताएं। पहली विशेषता क्या है? मानचित्र में दूरी, दिशा, आकार, आकृति को समतल सतह पर प्रदर्शित किया जाता है। जो मानचित्र होता है ना, इसमें दूरी, दिशा, आकार, आकृति को समतल सतह पर प्रदर्शित किया जाता है। दूसरी विशेषता है मानचित्र पर किन्हीं दो स्थानों के मध्य दूरी का पता लगाना आसान होता है। तीसरा है दूरी के साथ साथ मानचित्र पर किसी स्थान विशेष की दिशा भी ज्ञात की जा सकती है। मानचित्र पर उत्तर दिशा एक तीर के द्वारा तथा एन लिखकर इंगित की जाती है। उत्तर दिशा कैसे इंगित की जाती है? एन लिखकर और तीर के द्वारा। तीर का ऊपरी सिरा उत्तर दिशा को तथा इसका विपरीत सिरा दक्षिण दिशा को इंगित करता है। चौथी विशेषता है मानचित्र पृथ्वी के एक भाग को छोटे आकार में प्रदर्शित करता है। मानचित्र जो है पृथ्वी के आकार को, पृथ्वी के एक भाग को छोटे आकार में प्रदर्शित करता है। पांचवा है मानचित्र निर्माण में पैमाने का उपयोग किया जाता है। जो मानचित्र निर्माण करते हैं ना, उसमें किसका उपयोग किया जाता है? पैमाने का उपयोग किया जाता है। छठा है मानचित्रों में रूढ़ चिन्हों का उपयोग किया जाता है। जो मानचित्र होते हैं इनमें रूढ़ चिन्हों का प्रयोग भी किया जाता है। तो ये थे Part-3 के एट क्वेश्चंस टोटल। पार्ट वन में हमने थ्योरी पढ़ी थी, पार्ट टू में भी थ्योरी पढ़ी थी और Part-3 में हमने इसके अभ्यास प्रश्न देख लिए आज। और ये आठ प्रश्न दिए गए हैं, इसमें हमने आठों प्रश्न देख लिए। उम्मीद करती हूँ वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रही होगी। हेल्पफुल रही तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिए, इसके साथ ही अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिए और चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब भी कर लीजिए। धन्यवाद।